अलग अलग जानवर या परिंदों के लिए अलग अलग वर्ड इस्तमाल किया जाता है क्या आप जानते हैं मेधकों की आवाज यानि मेधक टर टर कहते हैं तो वो टर टर की इंग्लिस होती है क्रॉक जैसे माल लिजे अगर आपको कहना हो मेड़क टर टर करते हैं तो इस sentence के लिए आप कहेंगे फ्रॉक्स क्रॉक यानि मेड़क टर टर करते हैं अगर आपको कहना हो मुर्गिया कुट कुट करती हैं यानि मुर्गियों की आवाज को कुट कुट कहते हैं और इस वर्ट की इंग्लिस होती है कलक यानि कुट कुट करना जैसे मान लिजे अगर आपको कहना हो मुर्गियां कुट कुट करती हैं तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे हैंस कलक यानि मुर्गियां कुट कुट करती हैं अगर आपको कहना हो उल्लू हूं हूं करते हैं यानि उल्लू की आवाज जो होती हैं हूं हूं को इंग्लिस में कहते हैं हुट जैसे मान लिजे अगर आपको कहना हो उल्लू हूं हूं करते हैं तो इस सेंटेंस के लिए आप क और इस वर्ट की इंगलिस होती है कू जैसे मान लिजिये अगर आपको कहना हो कबूतर के लिए आप कहेंगे पीजन्स कू यानि कबूतर करते हैं अगर आपको कहना हो बकरियां में में करती हैं या भेड में में करते हैं यानि बकरिया या भेड की आवाज के लिए आप कहेंगे बलीट जैसे माल लिजे अगर आपको कहना हो बकरियां में में करती हैं या भेड में में करते हैं तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे गोर्स यानि बक्रिया या भेड में में करते हैं, अगर आपको कहना हो चिडिया चह चहाती हैं, यानि चिडियाओं की चह चहाने को इंगलिस में कहते हैं चिर्ब, तो अगर आपको कहना हो चिडियाओं चह चहाती हैं, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे, बर्ड्स चिर्ब या चीडियां च्रती हैं क्या आपको पता है बिल्ली की आवाज यानि मियाव.. कोंद हिंग्लिस में कहते हैं मिय इगर आपको कहते हैं तो इस सेंटेंस के लिया आप कहेंगे क्या आपको पता है घोड़े की आवाज यानि घोड़े हिन हिनाते हैं तो वाड़ हिन हिनाने के लिए हम कहते हैं ने जैसे माल नीजे अगर आपको कहना हो घोड़े हिन हिनाते हैं तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे होर्सेज ने यानि घोड़े हिन हिनाते हैं काना फुसी करना को इंगलिस में कहते हैं विश्पा जैसे अगर आपको कहना हो वेलो काना फुसी करते हैं तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे दे विश्पा यानि वेलो काना फुसी करते हैं दातों की कट-कटाने की sound को कहते हैं clatter, यानि अगर आपको कहना हो वह दात कट-कटा रहा है, तो इस sentence के लिए आप कहेंगे he is clattering, यानि वह दात कट-कटा रहा है, क्या आपको पता है, लडखडाना की English होती है stagger, यानि अगर आपको कहना हो वह लडखडाती है, तो इस sentence के ल आती है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे sea trembles हवा के संसनाने की आवाज को Swiss कहते हैं यानि अगर आपको कहना हो हवा संसना रही है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे the wind switching यानि हवा संसना रही है आवाज के गूजने की इंगलिश होती है अगर आपको कहना हो आवाज गूसती है, तो इस sentence के लिए आप कहेंगे, the sound echoes, क्या आपको पता है, गहने की खनखनाहट को इंगलिस में कहते हैं, तिंकल, यानि अगर आपको कहना हो, गहने खनखनाते हैं, तो इस sentence के लिए आप कहेंगे, the ornament's tinkle, यानि गहने खनखनाते हैं, क्या आप जानते हैं, सिक्के की खनखनाहट की आवाज को या जहन जहनाहट की आवाज को कहते हैं जिंगल जैसे मालनीजी अगर आपको कहना हो सिक्के जहन जहनाते हैं या सिक्के खनखनाते हैं तो एस sentence के लिए आप कहेंगे the coins जिंगल यानि सिक्के खनखनाते हैं friends उम्मीद करता हूं यह सभी वर्ड्स आपको बड़े शांदार तरीके से समझ में आया जल्द ही मैं आपके लिए इसी तरीके के कुछ और वर्ड्स लाओंगा ताकि आप शांदार तरीके से सीख सकें कि जानवर परिंदे और चीजों से निकलने वाली साउंड को इंग्लिस झाल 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 झाल